आज मैं आप सबसे चिकन के बने सेमी कुक gola kabab की recipe शेयर कर रही हूँ, जो आप एक ही वक्त में ढेर सारे तैयार कर सकते हैं और आराम से तीन से चार महीने फ्रीज करके यूज़ कर सकते हैं। मैं आप सबसे चिकन के बने chapli kabab, seekh kabab और कोफ्तों की recipe शेयर कर चुकी हूँ, जिनकी recipe आप ऊपर आई बटन क्लिक करके या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं। आप इन्हें फ्रीज करके बिल्कुल ऐसे ही इस्तेमाल करेंगे जैसा कि आप ब्रांडेड फ्रोज़न आइटम लाकर इस्तेमाल करते हैं। तो आपको अब महंगे तरीन ब्रांडेड फ्रोज़न आइटम लाने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप घर में ब्रांडेड फ्रोज़न आइटम से बहुत अच्छे और सस्ते घर में बना सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आप चिकन के chapli kabab बनाएं, seekh kabab बनाएं या कोफ्ते बनाएं तो कोशिश करें कि चिकन का बोनलेस चेस्ट पीस घर में लाकर अच्छे तरीके से धो लें, थोड़ी देर स्ट्रेनर में रखें ताकि चिकन में से एक्स्ट्रा पानी निकल जाए और फिर kitchen टॉवल वगैरह की मदद से थोड़ा ड्राई कर लें और फिर पीसेस बनाकर चॉपर में कीमा बनाएं। तो ये मैंने हाफ के जी चेस्ट पीस लिया है। ड्राई करने के बाद इसकी मैंने सफाई कर ली है। अब इसे मैं छोटे पीसेस में कट कर लूँगी। चिकन को छोटे पीसेस में कट कर लिया है। चॉपर में एक दरमियानी प्याज रफली चॉप्ड शामिल की है और ये चार से पाँच अदद हरी मिर्चें शामिल की हैं। पहले इन्हें बारीक चॉप्ड कर लेना है। चॉप्ड कर लेने के बाद चॉपर में बोनलेस चिकन शामिल करेंगे जो कि हाफ के जी है। चॉपर में चिकन शामिल कर लेने के बाद अब इसका कीमा बना लेना है। ये चिकन का कीमा बनकर तैयार है और साथ ही हरी मिर्चें और प्याज कीमे में मिक्स हो चुके हैं। अब इसमें हमने मसाले शामिल करने हैं तो थ्री फोर टी स्पून या हस्बे ज़ायका नमक शामिल किया है। एक टी स्पून पिसी हुई देगी मिर्ची शामिल की है। आप देगी लाल मिर्चों की जगह हस्बे ज़ायका पिसी हुई लाल मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एक टी स्पून कुटी हुई लाल मिर्चें शामिल की हैं। हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर शामिल किया है। डेढ़ टी स्पून भुना पिसा साबुत धनिया, एक टीस्पून भुना पिसा सफ़ेद ज़ीरा, हाफ टी स्पून पिसा हुआ गरम मसाला। टेस्ट इन्हेंसर के तौर पर ये मैं हाफ टी स्पून चिकन पाउडर शामिल कर रही हूँ जो कि ऑप्शनल है। दो टेबल स्पून भुने हुए चनों का आटा शामिल किया है और ये डेढ़ टी स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट, ये मैं एक टेबल स्पून भर के दही का शामिल कर रही हूँ। अगर आपके पास मलाई मौजूद है तो एक टेबल स्पून मलाई शामिल कर सकते हैं। ये मैं इसमें तीन से चार चुटकी बेकिंग सोडा शामिल कर रही हूँ। आप इसकी जगह कच्चे सुहागे का पाउडर भी शामिल कर सकते हैं। बेकिंग सोडा या सुहागे से चिकन के kabab हों या बीफ के नरम मुलायम और लचकदार बनकर तैयार होते हैं। इसमें ये मैं सिर्फ एक ब्रेड स्लाइस छोटे पीसेस में कट करके शामिल कर रही हूँ। अब इन तमाम अज्जा को चिकन के कीमे में यकजान हो जाने तक पीस लेना है। ये gola kabab का बैटर बनकर तैयार है। अब इसमें हमने हरा धनिया शामिल करना है। हरा धनिया इसी तरह बाद में शामिल कीजिएगा। तो इसमें ये मैंने तकरीबन वन फोर्थ कप बारीक चॉप किया हुआ हरा धनिया शामिल किया है। अब हरे धनिया को बैटर में मिक्स कर लेना है। अब बैटर को तकरीबन आधे पौन घंटे के लिए फ्रिज में रखेंगे ताकि ये सेट हो जाए।
gola kabab का बैटर सेट हो गया है। अब जल्दी से gola kabab बनाने शुरू करते हैं। अब आपने क्या करना है, kitchen काउंटर पर या फिर चॉपिंग बोर्ड पर क्लिंग रैप को सेट करना है और gola kabab का बैटर क्लिंग रैप के एक साइड पर इस तरह फैलाते हुए डालना है और हाथ की मदद से इस तरह चौड़ी सी और लंबी स्ट्रिप सी बना लेनी है। मैंने ये बैटर सिर्फ तीन टेबल स्पून लिया है क्योंकि हमने gola kabab छोटे साइज के बनाने हैं, लेकिन अगर आप चाहें तो थोड़े बड़े भी बना सकते हैं। मैंने बैटर को क्लिंग रैप से दो इंच के फासले पर डाला है और राइट साइड से भी तकरीबन तीन से चार इंच फासला छोड़ा है। अब इसके बिल्कुल सेंटर में आपने सीख रखनी है और इस तरह से क्लिंग रैप को फोल्ड कर देना है। इसी तरह से दो तीन बार फोल्ड करते हुए रोल करना है और अब क्लिंग रैप को कट कर देना है। आप सीख की जगह मोटे स्कीवर या फिर चॉप स्टिक का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब क्लिंग रैप को मोटे धागे की मदद से सीख के सिरे से फिक्स करते हुए बांध देना है। अब बैटर को इकट्ठा करते हुए टाइट कर लेना है। अब जितने बड़े आपने gola kabab बनाने हैं उसी हिसाब से मोटे धागे से बांधते हुए gola kabab बना लेंगे। इस प्रोसेस से gola kabab बहुत जल्दी से बनकर तैयार हो जाते हैं और यकीन जानिए ये gola kabab बहुत मज़ेदार, नरम मुलायम और जूसी बनकर तैयार होते हैं। अब आखिर से भी क्लिंग रैप को फिक्स करते हुए बांध देना है। ये gola kabab हमने सीख की मदद से बनाए हैं, लेकिन आप सीख वगैरह के बगैर भी ये kabab बना सकते हैं। बस इसी तरह से तकरीबन दो इंच क्लिंग रैप को किनारे से छोड़ते हुए तीन टेबल स्पून बैटर डालेंगे और इस तरह से फैला देंगे। अब हमने बैटर को सीख वगैरह के बगैर रोल करना है। रोल कर लेने के बाद एक सिरे पर गिरा बांध देनी है। अब बैटर को हमने क्लिंग रैप में टाइट करना है। अगर आप बैटर को टाइट करके दूसरे साइड पर भी गिरा लगा देते हैं तो इस तरह सॉसेजेस बनकर तैयार हो जाएंगे। ये जो सॉसेज बनकर तैयार हुआ है इसे हमने तकरीबन डेढ़ से दो इंच के फासले पर मोटे धागे से बांधते हुए gola kabab का शेप देना है और आखिरी सिरे पर गिरा लगा देनी है। सेम तरीके से आप चॉप स्टिक या फिर स्कीवर की मदद से भी gola kabab बना सकते हैं। ये हमारे gola kabab बनकर तैयार हैं और एक अदद सॉसेज की तरह मैंने बनाया है। अब हमने क्या करना है, कुकर लेना है क्योंकि कुकर की डेप्थ ज़्यादा होती है। कुकर को तकरीबन पूरा पानी से भर लेना है और इसमें हाई फ्लेम पर एक उबाल आने देना है। उबाल आने के बाद जो हमने gola kabab तैयार किए हैं पानी में शामिल करके हाई फ्लेम पर पका लेना है। जब तक kabab पक रहे हैं तो हम kabab के साथ सर्व करने के लिए हरी मिर्चें तैयार कर लेते हैं। ये मैंने छोटी वाली हरी मिर्चें ली हैं, बस इस पर एक कट लगाना है और चुटकी भर नमक भर देना है। बस तमाम मिर्चों को ऐसे ही तैयार कर लेना है। ये मिर्चें बहुत ज़्यादा मज़ेदार लगती हैं। आप दाल चावल या सब्ज़ी वगैरह के साथ भी इस तरह मिर्चें तैयार करके सर्व कर सकते हैं।
छोटे छोटे gola kabab हैं, इन्हें पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा और इसे हमें ओवर कुक नहीं करना। ओवर कुक करेंगे तो हार्ड हो जाएंगे। मैंने सिर्फ हाई फ्लेम पर पाँच मिनट पकाया है। अब इन्हें निकाल लेना है। अब इन्हें हम ठंडा होने देते हैं, उसके बाद हम इन्हें अनरैप करेंगे। अब ये काफ़ी हद तक ठंडे हो गए हैं, अब इन्हें खोल लेते हैं और जब ये रूम टेम्परेचर पर ठंडे हो जाएं तो आप प्लास्टिक जिप बैग में ट्रांसफ़र करके तीन से चार महीने आराम से फ्रीज करके इस्तेमाल कर सकते हैं। ये तकरीबन 80% पके हुए हैं। जब इन्हें हम फ्राई करेंगे तो ये 100% पक जाएंगे। ये जो मैंने सॉसेज की तरह बनाया है, जिसे आप पतले स्लाइसेस में काट के और हल्का सा फ्राई करके बर्गर्स वगैरह में या पिज़्ज़ा में इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इन्हें मैं आपको फ्राई करके भी बता देती हूँ कि किस तरह फ्राई करने हैं। कबाबों को शैलो फ्राई करना है तो पैन में हस्बे ज़रूरत ऑयल लेकर मीडियम फ्लेम पर गरम करना है। पैन की गुंजाइश के हिसाब से kabab शामिल करने हैं और मीडियम फ्लेम पर ही अलट पलट करते हुए अच्छा सा गोल्डन कलर आ जाने तक फ्राई करना है। ये मैं फ्रीज़ किए बगैर kabab फ्राई कर रही हूँ तो इसलिए मीडियम फ्लेम पर फ्राई किए हैं। अगर आप फ्रीज़ किए हुए kabab फ्राई करेंगे तो मीडियम टू लो फ्लेम पर फ्राई करेंगे जब तक कि अच्छा सा गोल्डन कलर ना आ जाए। kabab फ्राई कर लेने के बाद आखिर में जो हमने मिर्चें तैयार की हैं मैं फ्राई कर लूँगी। मैं ये gola kabab सीजलिंग प्लेट में सर्व करूँगी। अगर आपके पास सीजलिंग प्लेट ना हो तो आप नॉर्मल प्लेट में सर्व कर लीजिएगा। आप यकीन जानिए ये gola kabab और जो बाकी मैंने फ्रोज़न आइटम आप सबसे शेयर किए हैं बहुत नरम मुलायम और मज़ेदार बनकर तैयार होते हैं। आपने मेरी ये recipe ज़रूर ट्राई करनी है और मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताना है कि आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लगी। अगर आपको मेरा काम थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्त अहबाब में शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल बटन को क्लिक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। अल्लाह हम सब का दस्तरख्वान हलाल रिज़्क से वसी से वसी तर फरमाए, आमीन। मुझे और मेरी फैमिली को भी अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अपना और अपनी फैमिली का बहुत ख्याल रखिएगा। अगली recipe की वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।